स्वागत है आपका Shivam ki ganit में। ये यूपी police और ssc gd के लिए हिस्ट्री के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज है। तो चलिए आज का पहला क्वेश्चन देखते हैं। ब्रिटिश सरकार ने बंगाल विभाजन को प्रतिसंहत किस वर्ष किया था? तो ये किस वर्ष किया था? तो ये किया था 1919 में किया था। जलियांवाला बाग की दुर्घटना किस सन में हुई थी? तो जलियांवाला बाग की दुर्घटना किस सन में हुई थी? तो ये हुई थी 1919 में हुई थी। अगला क्वेश्चन है, 1911 तक बिहार निम्नलिखित में से किसके अंतर्गत था? तो बिहार किसके अंतर्गत था 1911 तक? तो ये था बंगाल महाप्रांत के अंतर्गत था, बंगाल महाप्रांत के अंतर्गत। अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय के संस्थापक कौन थे? तो अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय के संस्थापक थे सर सैयद अहमद। कौन थे? सर सैयद अहमद थे। चौरी चौरा कांड किससे संबंधित है? तो चौरी चौरा कांड किससे संबंधित है? तो ये संबंधित है असहयोग आंदोलन से। किससे संबंधित है? असहयोग आंदोलन से संबंधित है। प्रथम विश्व युद्ध के दौरान भारत में लोकप्रिय होने वाला आंदोलन कौन था? तो प्रथम विश्व युद्ध के दौरान कौन सा आंदोलन लोकप्रिय हुआ था? तो वो हुआ था होम रूल आंदोलन लोकप्रिय हुआ था। भारत में खोजा गया सबसे पुराना शहर कौन सा था? तो भारत में खोजा गया सबसे पुराना शहर कौन सा था? तो ये था हड़प्पा। कौन सा शहर था? हड़प्पा शहर था। सिंधु घाटी के लोग विश्वास करते थे, तो सिंधु घाटी के लोग किस पर विश्वास करते थे? तो वे मातृ शक्ति पर विश्वास करते थे। किस पर? मातृ शक्ति पर विश्वास करते थे। आर्य शब्द का शाब्दिक अर्थ है, तो आर्य शब्द का शाब्दिक अर्थ क्या है? तो आर्य शब्द का शाब्दिक अर्थ है श्रेष्ठ या कुलीन। क्या है? श्रेष्ठ या कुलीन। निम्नलिखित में से किस फसल का ज्ञान वैदिक काल के लोगों को नहीं था? तो कौन सी फसल का ज्ञान वैदिक काल के लोगों को नहीं था? तो तंबाकू का उन लोगों का ज्ञान नहीं था। वैदिक गणित का महत्वपूर्ण अंग है, तो वैदिक गणित का महत्वपूर्ण अंग क्या है? तो इसका है अंग शुल्ब सूत्र वैदिक गणित का महत्वपूर्ण अंग है। किस वेद में प्राचीन वैदिक युग की संस्कृति के बारे में सूचना दी गई है? तो किस किस वेद में दी गई है प्राकृतिक? तो ये गई है ऋग्वेद में दी गई है। किसमें दी गई? ऋग्वेद में दी गई। वेदों की संख्या कितनी है? तो वेदों की संख्या कितनी है? तो वेदों की संख्या चार है। वेदों की संख्या चार है। ऋग्वैदिक आर्यों का मुख्य व्यवसाय क्या था? तो ऋग्वैदिक आर्यों का मुख्य व्यवसाय क्या था? तो उनका मुख्य व्यवसाय था पशुपालन। क्या था? पशुपालन था। भारतीय संगीत का आदि ग्रंथ किसे कहा जाता है? तो भारतीय संगीत का आदि ग्रंथ किसे कहा जाता है? तो ये कहा जाता है सामदेव को। किसे कहा जाता है? सामदेव। सा से सामदेव, सा से संगीत।
प्रथम विधि निर्माता कौन है? तो प्रथम विधि निर्माता कौन है? तो ये है मनु। कौन है? मनु है प्रथम विधि निर्माता। कृष्ण भक्ति का प्रथम और प्रधान ग्रंथ कौन सा है? तो कृष्ण भक्ति का प्रथम और प्रधान ग्रंथ कौन सा है? तो ये है श्रीमद् भागवत गीता। कौन है? श्रीमद् भागवत गीता। ऋग्वेद में संपत्ति का मुख्य रूप क्या है? तो ऋग्वेद में संपत्ति का मुख्य रूप क्या था? तो ये था गोधन। क्या था? गोधन था। पुराणों की संख्या कितनी है? तो पुराणों की संख्या कितनी है? तो पुराणों की संख्या है अठारह। पुराणों की संख्या कितनी है? तो ये है अठारह है। अगला क्वेश्चन है, वैदिक धर्म का मुख्य लक्षण इनमें से किसकी उपासना थी? तो वैदिक धर्म का मुख्य लक्षण इनमें से किसकी उपासना थी? तो ये थी प्रकृति की उपासना। किसकी थी? प्रकृति की उपासना। किस देवता के लिए ऋग्वेद में पुरंदर शब्द का प्रयोग हुआ है? तो किस देवता के लिए हुआ है? ये हुआ है इंद्र देवता के लिए पुरंदर शब्द का उपयोग हुआ है। शुल्ब सूत्र किस विषय से संबंधित पुस्तक है? तो शुल्ब सूत्र गणित विषय के ज्यामिति से संबंधित पुस्तक है। किससे है? ज्यामिति से संबंधित है। असतो मा सदगम में कहाँ से लिया गया है? तो ये लिया गया आपका ऋग्वेद से। कहाँ से लिया गया है? ऋग्वेद से लिया गया है। अगला क्वेश्चन है, धर्मशास्त्रों में भू राजस्व की दर क्या है? तो धर्मशास्त्रों में भू राजस्व की दर क्या है? तो ये है एक बटे छः। क्या है? एक बटे छः है। प्राचीन भारत में निष्क नाम से क्या जाने जाते थे? तो प्राचीन भारत में निष्क नाम से क्या जाने जाते थे? तो ये जाने जाते थे स्वर्ण आभूषण। क्या जाने जाते थे? स्वर्ण आभूषण जाने जाते थे। किससे? निष्क नेम से। योग दर्शन के प्रतिपादक हैं। तो योग दर्शन के प्रतिपादक कौन है? पतंजलि। कौन है? पतंजलि। योग दर्शन के प्रतिपादक पतंजलि हैं। उपनिषद पुस्तकें किससे संबंधित हैं? तो उपनिषद पुस्तकें किससे संबंधित हैं? तो ये संबंधित हैं दर्शन से। किससे संबंधित हैं? दर्शन से संबंधित हैं। आरंभिक वैदिक साहित्य में सर्वाधिक वर्णित नदी है। तो आरंभिक वैदिक साहित्य में सबसे सर्वाधिक वर्णित नदी कौन सी है? तो ये है सिंधु नदी। कौन सी है? सिंधु नदी है। कर्म का सिद्धांत किससे संबंधित है? तो कर्म का सिद्धांत किससे संबंधित है? ये संबंधित है मीमांसा से। किससे संबंधित है? मीमांसा से संबंधित है। वैदिक युग में प्रभावित लोकप्रिय शासन प्रणाली थी। तो वैदिक युग में प्रभावित लोकप्रिय शासन प्रणाली कौन सी थी? तो वो थी गणतंत्र थी। कौन सी थी? गणतंत्र थी। तो क्वेश्चन कैसे लगे? अगर अच्छे लगे हैं तो वीडियो को लाइक करें और ऐसे ही क्वेश्चन की सीरीज देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।